समाज एक ऐसा अक्षर नहीं जो मिट जाए, सफर नहीं जो कट जाए, ये तो वो ऐसास है जिसके लिए जीना भी कमपट जाए मुश्कुराहट का कोई मोल नहीं होता, कुछ रिष्टों का कोई तोल नहीं होता, लोग तो मिल जाते हैं हर मोड पर, लेकिन हर कोई हमारे मुझवा समाज के लोगों जैसा नहीं होता समस्याओं के बारे में सोचने पर सिर्फ बहाने मिलते हैं और समाधान के बारे में सोचने पर रास्ते मिलते हैं तो जिन्दगी को आसा नहीं, बस खुद को मस्गुत बनाना पड़ता है, क्योंकि उत्तम समय कभी नहीं आता, समय को उत्तम बनाना पड़ता है और जिस तरह और आखिर में मैं आप सबसे कहना चाहती हूँ कि सामने हो मंजिल तो रास्ता ना मोड़ना जो भी है मन में वो सबने ना तोड़ना कदम कदम पर मिलेंगे मुश्किलें आपको बस तारिस चुनने के लिए कभी जमीन ना छोड़ना और आप लोग काम ऐसा करो की पहचान बन जाएं कदम ऐसा चलो की निशान बन जाएं पर ये जिन्दगी जियो तो ऐसी कि सब के लिए मिसाल ना मेरे पिता कहते हैं कि खरीद सकते हूने तो अपनी जिन्दगी बेच कर भी खरीद लेंगे पर अफसोस है कि कुछ लोग कीमत से नहीं किसमत से मिलते हैं तो ऐसे लोगों मैं से ही हमारे बजरंग अंकल अंकल का कहना है कि छूले आसमा जमी की तलाश न कर जीले जिन्दगी खुशी की तलाश न कर तकदीर बदल चाहेगी मेरे दोस मुस्कुरा ना सीख ले वजा की तलाशना करा मेरे और मेरे भाई ने मेरा भाई भी अभी बारा साल का है जो ग्राजवेशन सेकेंड यर कर रहा है जो गूगल बॉई के नाम से बहुत मशूर है आप यूटूब पर भी देख सकते हो तो जब मुझे और मेरे भाई को बहुत सारे लोग देखते हैं तो बोलते हैं कि God blessed child है हजारो लाखों में एक बच्चा ऐसा होता है पर ऐसा कुछ नहीं है मेरे माता पिता ने ये प्रूफ किया कि अगर आप बच्चे को proper training करते हो और proper guide करते हो तो सब बच्चे भी मेरे जैसा और मेरे भाई जैसा बन सकते हैं तो आप लोग को एक छोटा सा example देना चाहती हूँ कि नन्य चीटी जब दाना लेकर चलती है चड़ती दीवारों पर सौ बार फिसलती है मन का विश्वास रगों में साहस भरता है चड़ कर गिरना और गिर कर चड़ना ना अखरता है आखिर उसकी मैनत बेकार नहीं होती कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती और ये असफलता एक चुनोती है इसे स्वीकार करो क्या कमी रह गई उससे पूरा करो जब तक नासफल हो नीद और चैन को त्यागो तुम संगर्ष का मैदान छोड़ कर मत भागो तुम कुछ किये बिना ही जजेकार नहीं होती कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती कर दो तुम कर दो